हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aastha Beauty Parlour में। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी प्राकृतिक चीज़ के बारे में जिसे हम सभी ने कभी ना कभी यूज़ किया ही होगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Multani Mitti के बारे में। अगर आप अपनी त्वचा को निखारना चाहते हैं, दाग धब्बों को छुपाना चाहते हैं, हटाना चाहते हैं और दाग धब्बों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो इसे ज़रूर इस्तेमाल करें एक बार। Multani Mitti का यूज़ हर प्रकार की स्किन पर किया जा सकता है, चाहे आपकी त्वचा oily हो या फिर dry हो, सेंसिटिव हो, आप हर प्रकार की स्किन पे कर सकते हो इसे। तो सबसे पहले वाले जो स्टेप पे हम बात करेंगे, जो हमारा सबसे पहला स्टेप है, oily skin पे हम बात करते हैं। oily skin के लिए आप क्या करोगे, जैसा कि स्क्रीन पे आप देख रहे हो, एक चम्मच के समथिंग ये होगी Multani Mitti, उसमें हम मिलाएंगे गुलाब जल। गुलाब जल हमें, अ, Multani Mitti के अकॉर्डिंग मिलाना है, जितनी Multani Mitti है उस हिसाब से मिला लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, जिसमें ये अच्छे से फूल जाए, एब्जॉर्ब हो जाए। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद क्या करेंगे, हम इसे अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। फेस पे अप्लाई करने के बाद दस से पंद्रह मिनट तक छोड़ देंगे। उसके बाद ठंडे पानी से वॉश कर लेंगे फेस को। और सेकंड स्टेप की बात करते हैं, अभी मैं आपको दिखाऊंगी लगा के भी। सेकंड स्टेप की बात कर लेते हैं तब तक। मुहासों और दाग धब्बों के लिए, मुहासे अगर आपकी स्किन पे हैं या दाग धब्बे हैं, उसके लिए Multani Mitti बहुत ही उपयोगी है। अगर Multani Mitti में आप नींबू का रस, चंदन पाउडर मिलाकर पेस्ट बनाएं और जहाँ पे मुहासे हैं आपके वहाँ पे अप्लाई करें फेस पे और इन्हें सूखने तक छोड़ दें। जब ये सूख जाए, इसे सूखने तक छोड़ दें, इसके बाद आप वॉश कर सकते हो। दस से पंद्रह मिनट गुनगुने पानी से वॉश कर दो, आपके कील मुहासे धीरे-धीरे सही हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे, दाग धब्बे भी धीरे-धीरे हल्के हो जाएंगे। तो थर्ड स्टेप हम बात करते हैं। थर्ड स्टेप में सनबर्न के लिए है। सनबर्न मतलब जो टैनिंग हो जाती है धूप से, उसके लिए है। तो धूप से बचने के लिए हम क्या करेंगे, Multani Mitti, Multani Mitti में खीरे का रस और टमाटर का रस मिलाएंगे। इसको भी दस से पंद्रह मिनट तक फेस पे रखना है, उसके बाद वॉश कर देना है। आपको मैं ये होम रेमेडी इसलिए बता रही हूँ कि आप भी आप घर पे कर सको, अच्छे से अपना स्किन केयर कर सको, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। थर्ड स्टेप हमारा हो चुका है। फोर्थ स्टेप ये है कि आप बालों पे इसको कैसे लगा सकते हो, बालों पे कैसे अप्लाई करेंगे। अगर आपके बाल रूखे और बेजान हो गए हैं तो Multani Mitti को दही में मिलाकर एक पेस्ट बना लें और इसे बालों की जड़ों से सिरे तक लगाएं, पूरा जितने आपके लंबे बाल हैं उतना लगाएं। तीस मिनट तक लगा रहने दें, उसके बाद आप वॉश कर सकते हो।
जो बालों की गंदगी होगी वो निकल जाएगी, बालों को साफ और मुलायम बना देगा, चमकदार बना देगा। Multani Mitti से चमकदार हो जाएंगे आपके बाल। तो आप इस तरह से इसे भी अप्लाई कर सकते हो। तीस मिनट तक रखना है, फाइनल तीस मिनट तक रखो, उसके बाद वॉश कर दो ठंडे पानी से। आप इस तरह से अप्लाई कर सकते हो अपने बालों पे भी। अभी जो मैं पैक लगा रही हूँ Multani Mitti का, मैंने इसमें सिर्फ रोज़ वाटर मिलाया है। रोज़ वाटर आप oily skin है तो आप मिला सकते हो। तो रोज़ वाटर आप मिला के अपने फेस पे पूरे लगा लें। मेरी हल्की oily skin है तो मैंने रोज़ वाटर मिलाया है। आप इसी तरह से अप्लाई कर सकते हो अपने फेस पे। आप ले लो, बहुत सस्ती मिलती है, दस से पंद्रह रुपए में आपको मिल जाएगी। गाइज आप घर पे ही पैक बना सकते हो इस तरह से। अगर आपकी oily skin है, जैसे मैंने बताया, आप उस तरह से अप्लाई करो फेस पे, बहुत अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे। और मैंने फोर स्टेप बताया है, फोर स्टेप में हर स्टेप आप गैप करके थोड़ा सा, जैसे आप हफ्ते भर बाद लगाओ इस तरह से। अगर आपकी, जैसे मैंने बताया, स्किन जिस तरह से है, जैसे oily skin है तो oily skin पे अगर पिंपल है आपके तो पिंपल वाली स्किन पे इस तरह से लगा सकते हो। अगर टैनिंग है आपके, सनबर्न है तो उस तरह से लगा सकते हो, जैसे मैंने बताया। तो आप पूरा वीडियो देखें ध्यान से तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। अगर आपको समझ में नहीं आता है, मैं जब लाइव आऊँगी आप कमेंट करना, मैं सारा डिटेल में समझा दूंगी अगर आपको नहीं समझ में आया है। अगर समझ में आया तो अच्छी बात है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। सावधानी की बात करते हैं, Multani Mitti एक ऐसी प्राकृतिक चीज़ है, कई समस्याओं का समाधान करती है Multani Mitti. इससे आपकी स्किन में अगर कोई भी एलर्जी है, स्किन पे एलर्जी है तो इसको मत इस्तेमाल करिएगा, आप अपने अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको लगता है ऐसा कि आप इसे इस्तेमाल करने से आपको कोई एलर्जी नहीं है तो आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करिए। तो कुछ सावधानियां हैं, इनका ध्यान रखें आप। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो इसे आप मत अप्लाई करिएगा, आप अपने अकॉर्डिंग लगाइए। मैंने आपको Multani Mitti के बहुत सारे फ़ायदे बता दिए हैं, तो आप अगर अपनी स्किन के अकॉर्डिंग यूज़ करेंगे इसे तो आपको बहुत अच्छे फ़ायदे मिलेंगे। तो आप इस तरह से यूज कर सकते हो। मैंने सारे फ़ायदे बता दिए हैं। आप देख सकते हो स्क्रीन पे जैसे मैंने फेस पैक लगा लिया, आप इस तरह से लगाओ, दस से पंद्रह मिनट तक छोड़ दो, उसके बाद सूखने दो। इस तरह से जब सूख जाए इसे वॉश कर सकते हो ठंडे पानी से या फिर गुनगुने पानी से। अगर आप ठंडी में यूज़ कर रहे हो तो आप गुनगुने पानी से वॉश कर दो या फिर ऐसे ही नॉर्मल पानी से वॉश कर दो। तो आप इस तरह से वॉश कर सकते हो। मैंने यहाँ स्पॉन्ज का यूज़ किया है, स्पॉन्ज आप ले सकते हो, वेट करके गीला करके यूज़ करेंगे। आप देख सकते हो इस तरह से ड्रैग करके पोंछना है इसको, वेट करके ही इसे पोंछना है। आप जितना अच्छा वेट कर लोगे फेस उतना अच्छा जल्दी क्लीन हो जाएगा। और क्लीन करने का एक और भी एक आइडिया मैं बताती हूँ। अगर आप फेस पे ही अपने पानी लेके थोड़ा मसाज करते हुए इसे वॉश करोगे तो बहुत जल्दी, जैसे मैं ऐसे मसाज कर रही हूँ इस तरह से अगर आप करोगे तो इस तरह से भी निकल जाएगा अच्छे से। आपका जो भी पैक लगा होगा, आप ये पैक या Multani Mitti जो भी लगाओ, कोई भी पैक लगाओ, आप इस तरह से वॉश करो, निकल जाएगा आसानी से बहुत। आप देख सकते हो कितनी क्लीन स्किन निकली है। तो आप इस तरह से अप्लाई करें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। तो गाइज़ जैसे मैंने बताया है, आप ध्यान से देखें वीडियो को और ध्यान से आप इसे यूज़ करें। अगर आप यूज़ करेंगे इसके बेनिफिट बहुत अच्छे आपको मिलेंगे। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करके मुझे कमेंट में बताएं। गाइस पैक अभी अच्छे से नहीं निकल पाया है क्योंकि जब भी स्पॉन्ज गीला ज़्यादा नहीं होता है, अगर हम निचोड़ देते हैं अच्छे से तो वो हल्का सा गीला होता है, इसी वजह से ये अच्छे से क्लीन नहीं हो पा रहा था। तो आप कैसे करोगे, पहले सबसे पहले पानी लोगे, उसको हल्का सा मसाज करोगे फेस को, उसके बाद वॉश कर दोगे। इस तरह से करोगे तो जल्दी से निकल जाएगा पैक। तो आप इस तरह से यूज़ करें। मैंने जैसे दिखाया था कि मैंने स्पॉन्ज से साफ़ किया तो मुझे टाइम लगा, अगर मैं वॉश करती तो अच्छे से साफ़ हो जाता। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके पास कोई सवाल है, अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप ज़रूर कमेंट करें, मैं सारे जवाब देती हूँ सबके कमेंट का। तो आप इस तरह से कमेंट कर सकते हो। गाइज़ मैं दो बजे लाइव आती हूँ दिन में, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप देखना चाहते हो लाइव तो आप ज्वाइन कर सकते हो। अब मैंने टोनर लगा लिया है, टोनर मैंने पूरे फेस पे लगा लिया है। अगली बार फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।